फोर्थ क्वेश्चन देखिएगा कि क्या है, state the whether each of the following statement are true और false. If the statement is false then rewrite this given statement correctly, ठीक है। जो फॉल्स, जो ट्रू है वो ट्रू है, ठीक है, उसमें कुछ करना ही नहीं है, अपने को ट्रू फॉल्स ही बताना है। जो फॉल्स आ गया उसको हमें करेक्ट करके लिखना है, बस इतना काम करना है, ठीक है। तो जो पहला स्टेटमेंट है देखिएगा कि क्या है कि P इक्वल टू तो है, उसके अंदर एम एन दो एलिमेंट्स है, Q में क्या है भाई एन एम है, तो पी क्यू आर यानी सॉरी यहाँ पे जो Cartesian Product ऑफ पी क्यू है वो क्या ये है, ये तो भाई ट्रू नहीं है, ये तो स्टेटमेंट क्या है कि रॉन्ग स्टेटमेंट है। जो अपना फर्स्ट जो है वो क्या है भाई, फॉल्स स्टेटमेंट है भाई, फॉल्स स्टेटमेंट, ठीक है, फॉल्स स्टेटमेंट है भाई, ठीक है। तो अब चलते हैं भाई इसको राइट करने का। तो करेक्ट फॉर्म क्या होगी इसकी, करेक्टली फॉर्म, तो यहाँ से क्या आने वाला भाई, इसमें P क्रॉस Q जो है वो क्या आएगा भाई, यहाँ से भाई क्या है कि M का किसके साथ लगेगा, N के साथ एरो लगा दो, और M का किसके साथ एरो लगा दो भाई, M के साथ। फिर अगेन N का किसके साथ एरो लगाओ, N के साथ लगाओ, और N का किसके साथ, M के साथ एरो। तो ये अपने पास फर्स्ट क्वेश्चन यानी फर्स्ट पार्ट का ये आंसर आता है। सेकंड में क्या है कि A and B are a non empty set, ठीक है, और ये A cross B is the is the non empty set of ordered pair, यानी कि ये यदि ए और बी यदि नॉन एम्प्टी है तो इनका जो पेयर होगा, ऑर्डर्ड पेयर होगा, वो पी क्रॉस होगा, such that such that X belonging to A and Y belonging to क्या होगा, ए। तो भाई यही तो होता है कि non empty set of ordered pair ही तो होता है जिसमें एक्स ए में से आता है, वाई किस में से आता है। ये तो क्या अपना ट्रू स्टेटमेंट निकला भाई। बेसिक सी Definition ही है, इसमें कुछ है नहीं इतना, इसका मतलब ये ट्रू है, ट्रू है तो कुछ भी नहीं करना है। अब देखिएगा कि इसमें कि A equal to one two इसके अंदर एलिमेंट्स है, B के अंदर थ्री फोर एलिमेंट्स है, तो फिर then A cross B intersection phi. आपको पता होना चाहिए कि किसी का सेट का भी इंटरसेक्शन यदि हम फाई के साथ करते हैं तो वो क्या आता है भाई, फाई आता है, ठीक है, फाई और क्रॉस फाई। यदि एक सेट आपका फाई है, दूसरा सेट क्या है, फाइनाइट है, नॉन एम्प्टी सेट है, ठीक है, तो उस सेट में आपको क्या मिलने वाला है भाई, हमने पढ़ा था यदि एक सेट भी यदि वो क्या हो गया कि नॉन एम्प्टी हो गया तो अपना Cartesian Product भी क्या हो जाता है, नॉन एम्प्टी। तो इसका मतलब ये Cartesian Product है वो भी नॉन एम्प्टी यानी कि एम्प्टी हो गया, सॉरी एम्प्टी, ठीक है। तो यहाँ से ये भी क्या हो गया, ट्रू स्टेटमेंट आ गया। क्लियर है आपको? यदि कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट कर सकते हो आप, आपको रिप्लाई ज़रूर से मिलेगा, ठीक है।